नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल एस एच न्यूज़ पर। अभी कुछ समय पहले भारत सरकार ने एक नई शिक्षा प्रणाली की घोषणा की है 29 जुलाई 2020 को। अगर आप छात्र हैं या पेरेंट्स हैं या फिर आप एक टीचर हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। इसमें आपको पता चलेगा कि किस तरह इस शिक्षा प्रणाली में बदलाव हुए हैं। तो अब आपको बड़े-बड़े बदलाव बताते हैं। अब तक भारत में 10+2 प्रणाली चलती आ रही थी, अब इसे 5+3+3+4 कर दिया गया है। इसके तहत स्कूल के पहले पाँच वर्ष फाउंडेशन स्टेज मानी जाएगी, यानी कि इस समय छात्रों की नींव मजबूत की जाएगी। इसका जो कोर्स होगा वो एन सी ई आर टी द्वारा तैयार किया जाएगा, जिसमें कि बच्चों को खेलकूद और अलग-अलग तरह की गतिविधियों से पढ़ाई करवाई जाएगी। यानी कि जो किताबों का बोझ था वो अब पहले जैसा नहीं रहेगा। तो अभी जो फिफ्थ क्लास में जो बच्चे पढ़ रहे हैं या उससे छोटे बच्चे हैं, उनके लिए बहुत ही बढ़िया ये एक नीति आई है। इसके बाद यानी कि सिक्स से एट तक के जो बच्चे रहेंगे वो मिडिल स्टेज उनको माना जाएगा। इसमें सह पाठ्यक्रम पढ़ाया जाएगा। फिर नाइन टू ट्वेल्व तक जो क्लासेस होंगी उन्हें लास्ट स्टेज बोला गया है। इसमें बच्चों को एक में एक गहरी सोच पैदा की जाएगी, उनकी विश्लेषण क्षमता को बढ़ाया जाएगा। अब स्कूल में पहले जैसा स्ट्रीम सिस्टम नहीं होगा। मतलब अगर कोई आर्ट्स का बच्चा है तो वो फिजिक्स की पढ़ाई कर पाएगा, या फिर कॉमर्स का कोई अच्छा बच्चा है तो वो इतिहास या सोशियोलॉजी जैसे सब्जेक्ट भी ले पाएगा। मतलब हमारे यहाँ पे पहले क्या होता था, तीन स्ट्रीम्स चलती थी, साइंस, कॉमर्स एंड आर्ट्स, जिसके तहत अगर कोई बच्चा साइंस पढ़ता है तो वो कॉमर्स के सब्जेक्ट नहीं ले पाता था, और अगर आर्ट्स में है तो वो साइंस नहीं पढ़ पाता था। लेकिन अब जो नई शिक्षा प्रणाली आई है उसके अंदर ये सब हटा दिया गया है। मतलब अगर किसी छात्र के फिजिक्स है तो वो कॉमर्स का कोई भी सब्जेक्ट ले सकता है, या फिर कॉमर्स है तो वो आर्ट्स ले सकता है, आर्ट्स के सब्जेक्ट पढ़ सकता है, और अगर आर्ट्स का बच्चा है तो वो मैथ्स, फिजिक्स, बायोलॉजी इस तरह के सब्जेक्ट अपने कोर्स में ले सकता है।
दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि अब पाँचवीं तक की पढ़ाई जो है वो मातृभाषा या लोकल भाषा में ही होगी, यानी कि अब हमें अंग्रेजी विषय में पढ़ना अनिवार्य नहीं होगा। हाँ, लेकिन अगर आप अंग्रेजी विषय लेना चाहते हैं तो वो अवेलेबल होगा। सिक्स क्लास में पहुँचने के बाद छात्र को कंप्यूटर कोडिंग सिखाई जाएगी, यानी कि जो विदेशों में पढ़ाया जाता है, जिसमें सिक्स क्लास से बच्चों को कंप्यूटर कोडिंग सिखाई जाती है, तो उससे वो इतने एडवांस हो जाते हैं कि वो एक नया सॉफ्टवेयर बना सकते हैं या फिर कोई नया मोबाइल ऐप बना सकते हैं। तो हमारे यहाँ के जो बच्चे हैं, उम्मीद करते हैं कि वो भी नए सॉफ्टवेयर और नए ऐप बना पाएंगे। इसके साथ ही सिक्स क्लास के जो बच्चे हैं वो इंटर्नशिप कर पाएंगे। मतलब अगर बच्चे को पेंटिंग पसंद है तो वो किसी पेंटर के पास जाके पेंटिंग सीख सकता है स्कूल पीरियड में ही। और अगर किसी बच्चे को सॉफ्टवेयर बनाना पसंद है तो वो किसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर के पास अपनी पढ़ाई कर सकता है। उसके बाद नौवीं से बारहवीं तक की जो परीक्षा है वो अब सेमेस्टर पैटर्न में होगी, मतलब कि हर छः माह में परीक्षाएं होगी और अंत में दोनों जो रिज़ल्ट आएंगे उनको क्लब करके उसका रिज़ल्ट दिया जाएगा। उसमें बच्चे की सारी एक्टिविटीज़ को ध्यान में रखते हुए रिज़ल्ट आएगा, जैसे वो एक्स्ट्रा क्या एक्टिविटी करता है, म्यूज़िक में कैसा है, पेंटिंग में कैसा है, स्पोर्ट्स में कैसा है, वो सब चीज़ें, व्यवहार कैसा है उसका, वो सारी चीज़ें देख के उनका रिज़ल्ट बनेगा। जो बोर्ड एग्ज़ाम है टेंथ था उसको हटा दिया गया है और अब जो बोर्ड एग्ज़ाम होगा उसमें बच्चे अपनी पसंद की लैंग्वेज में आंसर दे पाएंगे। उदाहरण के तौर पर हिंदी या अंग्रेजी किसी भी भाषा में वो परीक्षा दे सकते हैं। और अब जो रिज़ल्ट होगा वो 360 डिग्री आकलन से तैयार किया जाएगा, जिसमें टीचर के साथ साथ छात्र खुद का भी विश्लेषण करेगा और छात्र के साथ पढ़ने वाले सहपाठी भी उस छात्र का विश्लेषण करेंगे कि वो किस तरह से पढ़ाई कर रहा है। कॉलेज एडमिशन टेस्ट जो होता था कैट, अब वो कोई भी छात्र दे पाएगा। जिस छात्र के बारहवीं में कम अंक आए हैं वो भी ये एग्ज़ाम दे पाएगा। तो जिसने ये एग्ज़ाम दिया है सी ए टी, तो उसके अंक देख के ट्वेल्थ के जो रिज़ल्ट है उसके साथ उसको क्लब किया जाएगा और उन दोनों अंकों को जोड़कर जो मेरिट निकलेगी उसके अकॉर्डिंग उसका एडमिशन कॉलेज में हो पाएगा। जो हमारा जो प्रोसीजर है वो जो ग्रेजुएशन का जो है वो चार साल का है। उसमें अभी तक क्या हो रहा था, तीन साल का ग्रेजुएशन था। तीन साल के ग्रेजुएशन के बाद में बच्चे को पोस्ट ग्रेजुएशन करना होता था। अभी क्या हो रहा है कि अगर हमने जैसे पिछले वाले जो ग्रेजुएशन का पार्ट था उसमें अगर बच्चे ने एक साल पढ़ाई करी और छोड़ दिया तो फिर उसे नेक्स्ट ईयर अगर वो नहीं पढ़ा तो उससे कोई भी डिग्री नहीं मिलती थी। लेकिन अब क्या होगा कि चार साल का जो system है उसमें एक साल में अगर बच्चा पढ़ाई छोड़ देता है तो उसे सर्टिफिकेट मिलेगा, दो साल में अगर बच्चा पढ़ाई छोड़ता है तो उसे डिप्लोमा, तीन साल में अगर बच्चा पढ़ाई छोड़ देता है तो उसको डिग्री मिलेगी और चार साल में डिग्री के साथ उसे रिसर्च भी मिलेगा। इस व्यवस्था को मल्टी एंट्री एवं मल्टी एग्जिट व्यवस्था कहा गया है। इसके साथ ही एक एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट बनाया जाएगा जिसमें आप एक साथ कई कोर्स कर सकते हैं। अगर आपने एक कोर्स किया और दूसरा कोर्स करना चाहते हैं तो दूसरे कोर्स के अंक जुड़ते जाएंगे उस एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट में। और आप जिस जहाँ पर पढ़ाई छोड़ेंगे तो जब आपने पढ़ाई छोड़ी तब तक के बैंक में जो क्रेडिट हैं आपके नंबर, उनकी मार्किंग के हिसाब से आपको रिज़ल्ट दे दिया जाएगा और ये सब डिजिटली होगा। अब जो स्कूल और उच्च शिक्षण संस्थान हैं उनमें संस्कृत को बढ़ावा दिया जाएगा। मतलब अगर संस्कृत विश्वविद्यालय हैं तो वहाँ पर बाकी सब्जेक्ट भी संस्कृत में पढ़ाए जाएंगे। हर कॉलेज में साहित्य, संगीत, कला पढ़ाया जाएगा। इसके साथ ही फीस में एक बहुत बड़ा बदलाव हो, होने जा रहा है। इसके तहत अभी तक क्या हो रहा था कि जो भी फीस सरकार डिक्लेयर करती थी, प्राइवेट कॉलेज अपने हिसाब से फ़ीस लेते थे। तो बड़े-बड़े जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उसमें जो निर्धन बच्चे हैं वो पढ़ नहीं पाते थे। लेकिन अब क्या होगा कि जो सरकार जो फ़ीस डिसाइड करेंगे वो प्राइवेट कॉलेज को भी वही फ़ीस लेनी होगी। अब आप ये सोच रहे होंगे कि शिक्षा प्रणाली आखिर में लागू कब होगी? तो इस प्रणाली के लिए एक बिल तैयार किया गया है जिसका नाम है नेशनल हायर एजुकेशन बिल। इस बिल को फ़िलहाल कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है और अब इसे संसद में पेश किया जाएगा। फिर वहाँ से पास होने के बाद एक कानून बनेगा और उस कानून के तहत उस प्रणाली को सभी राज्यों को भेजा जाएगा और फिर सभी राज्य इस कानून को अडॉप्ट करके अपने अपने राज्य में इसको संचालित करेंगे। इसी के साथ मानव संसाधन का नाम बदलकर इसका नाम शिक्षा मंत्रालय रखा जाएगा।
ये जो प्रणाली तैयार की गई है उसमें दो लाख लोगों की राय ली गई है और यह प्रणाली 2021 और 2022 का जो सेशन चलेगा उससे स्टार्ट होने की संभावना है। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि इस जो हमारा ये जो वीडियो है इसे जिसको भी ज़रूरत है, जिन बंदों को इसकी ज़रूरत है उन तक पहुंचाएं और इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।